आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं Vidhan Parishad यानी legislative council के बारे में। तो सिंपल एंड ब्रीफ में एक्सप्लेन करूंगा, तो वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखें और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जिस तरीके से हमारे देश में एक पार्लियामेंट है सेंट्रल में, आप देखें तो उसके अंदर लोकसभा और rajya sabha है। तो लोकसभा का जो रोल प्ले करता है स्टेट के अंदर वो vidhan sabha करता है और rajya sabha का जो रोल प्ले करता है वो Vidhan Parishad करता है। तो आज हम जानने वाले हैं Vidhan Parishad के बारे में। Vidhan Parishad के अंदर कौन कौन से लोग बैठते हैं, इसमें जो लोग बैठते हैं उसकी वो कब चुने जा सकते हैं और कैसे चुने जाते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में जानने वाले हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Vidhan Parishad भारत के सभी स्टेटों में नहीं है, किसी किसी स्टेट में है, जिस तरीके से बिहार में है, यूपी में है, आंध्र प्रदेश में है, इसी तरीके से 4-5 और स्टेट में Vidhan Parishad है जिसे हम legislative council बोलते हैं। इसके जो मेंबर होते हैं वो इनडायरेक्ट इलेक्शन के द्वारा चुने जाते हैं। इनडायरेक्ट इलेक्शन से मतलब ये हो गया कि vidhan sabha में जो कैंडिडेट है, जिसे हम एमएलए बोलते हैं, विधायक बोलते हैं, वो डायरेक्ट जनता के द्वारा वोट से चुन के आते हैं। लेकिन Vidhan Parishad में जो लोग बैठते हैं, जो कैंडिडेट जो उसके अंदर जो लोग बैठते हैं, वो जो होते हैं वो इनडायरेक्ट इलेक्शन के द्वारा चुने जाते हैं। अब ये इनडायरेक्ट इलेक्शन क्या होता है, इसे चुनता कौन कौन है? तो इनडायरेक्ट इलेक्शन का मतलब ये हो गया कि जो vidhan sabha के अंदर लोग बैठे हुए हैं, एमएलए जो जीत के आए, वो कुछ चुनेंगे, कुछ लोकल बॉडी चुनेगी, कुछ ग्रेजुएट्स लोग होते हैं वो चुनते हैं, कुछ टीचर्स चुनते हैं, कुछ गवर्नर के द्वारा नॉमिनेट किए जाते हैं जो कि Vidhan Parishad के अंदर बैठते हैं। अब ये कितने कितनी होती है, इसकी संख्या क्या होती है? 1/3 जो होता है वो असेंबली के द्वारा यानी vidhan sabha के द्वारा चुने जाते हैं Vidhan Parishad के सदस्य। फिर 1/3 जो होता है वो लोकल बॉडीज़ के द्वारा चुना जाता है। लोकल बॉडीज़ मतलब म्यूनसिपैलिटी या फिर पंचायत समिति वगैरह हो गए, वो उनके द्वारा 1/3 चुने जाते हैं। 1/12 जो होते हैं वो चुने जाते हैं ग्रेजुएट्स के द्वारा चुने जाते हैं। 1/12 जो होते हैं वो चुने जाते हैं फिर टीचर के द्वारा, यानी 1/12 1/12 ग्रेजुएट्स और 1/12 हो गए टीचर के द्वारा। फिर 1/6 जो होते हैं वो चुने जाते हैं, नॉमिनेट किए जाते हैं, वो चुने नहीं जाते हैं, वो नॉमिनेट किए जाते हैं गवर्नर के द्वारा। तो यहाँ पे 5/6 जो हो गए टोटल वो इलेक्ट होते हैं, यानी वो चुने जाते हैं इनडायरेक्ट इलेक्शन के द्वारा, और जो 1/6 होते हैं वो नॉमिनेट किए जाते हैं गवर्नर के द्वारा। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा, छोटा सा है, कुछ ज़्यादा गणित इसमें है नहीं, ठीक है। ये जो लोग चुने गए हैं ये लोग कौन होंगे? ये इसकी एज कम से कम 30 साल हो चुकी होगी तभी ये Vidhan Parishad के सदस्य बनेंगे, और इंडिया का नागरिक होना चाहिए, यानी भारत का एक नागरिक होना चाहिए।
और इसके ऊपर कोई क्राइम का केसेस वगैरह नहीं होना चाहिए। और ये vidhan sabha के मेंबर नहीं होंगे, एक बार दो दो जगह के मेंबर नहीं हो सकते। तो ये लोग चुने जाएंगे। ये जो चुने जाते हैं वो 6 साल के लिए चुने जाते हैं। Vidhan Parishad ये एक परमानेंट बॉडी है, ये कभी डिसॉल्व नहीं होती। तो इसके जो 1/3 मेंबर हैं वो हर 2 साल में रिटायर होते रहते हैं। 1/3 मेंबर हर 2 साल में रिटायर होते रहते हैं। और ये जो रिटायर होते हैं इनके पास अनलिमिटेड टाइम तक वो नॉमिनेट होके भी आ सकते हैं, फिर चुने भी जा सकते हैं। तो ये अनलिमिटेड टाइम तक ये Vidhan Parishad रह सकते हैं। एक कैंडिडेट एक बार रिटायर हो गया, फिर से अगर उसे कोई गवर्नर नॉमिनेट करता है तो नॉमिनेट करके Vidhan Parishad के सदस्य बन सकते हैं, या फिर अगर उसे इलेक्ट किया जाता है, चुना जाता है वे कोई लोकल बॉडीज़ के मेंबर से के द्वारा या फिर vidhan sabha के द्वारा, तो फिर से वो Vidhan Parishad के सदस्य बन सकते हैं। तो लोकल जो ये Vidhan Parishad होता है ये हमारा परमानेंट बॉडी होता है, कभी डिसॉल्व नहीं होता, जिसे हम सेकंड चैम्बर भी बोलते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो में Vidhan Parishad के बारे में क्लियर हो गया होगा सब कुछ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसी तरीके से शॉर्ट और सिंपल में किसी भी टॉपिक को समझने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें।